Welcome back to my YouTube channel साथियों, RS क्लास में आपका मैं कौशल सिंह हार्दिक दिल से अभिनंदन करता हूं। तो आप देख रहे हो भारतीय दंड संहिता 1860। भारतीय दंड संहिता 1860 में आज हम पढ़ेंगे साथियों कि व्यपहरण और अपहरण में क्या अंतर होता है। व्यपहरण और अपहरण में अंतर पढ़ेंगे साथियों हम, ये किस सेक्शन के अंतर्गत आता है और आखिरकार में ये अपहरण है क्या चीज़ और व्यपहरण है क्या चीज़। ये भारतीय दंड संहिता यानी जो आईपीसी है किस सेक्शन के अंतर्गत ये चीज़ें आती हैं। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर नया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको आगे मिलती रहे। तो भारतीय दंड संहिता पढ़ने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें साथियों। चलिए देखते हैं व्यपहरण और अपहरण में अंतर क्या क्या है और ये किस सेक्शन के तहत ये अपराध माने गए हैं और क्या है इनमें सजा का प्रावधान साथियों। चलिए देखते हैं और बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज साथियों। चलिए साथियों देखिए, आपने सुना तो बहुत होगा कि व्यपहरण और अपहरण। देखिए अपहरण अलग चीज़ है, व्यपहरण अलग चीज़ है, बहुत अंतर है दोनों में, धाराएं भी अलग अलग हैं दोनों की और सजा का प्रावधान भी है वो अलग अलग है। तो पहले हम जानते हैं कि व्यपहरण क्या है। व्यपहरण की परिभाषा पढ़ते हैं हम। व्यपहरण की परिभाषा क्या है साथियों? देखिए व्यपहरण, व्यपहरण का अर्थ क्या है साथियों? किसी अवयस्क या विकृत दिमाग के व्यक्ति को उसकी कानूनी संरक्षता यानी गार्डियनशिप से दूर करना या किसी व्यक्ति को भारत की सीमा से परे ले जाना। देखिए समझे होंगे या नहीं समझे होंगे, देखिए समझते हैं दोबारा। किसी अवयस्क या विकृत दिमाग के व्यक्ति को, यानी अवयस्क हो और पागल दिमाग का कोई व्यक्ति हो, उसकी जो संरक्षता जो करता है यानी उसकी देखरेख जो करता है, गार्डियनशिप जो होता है उसका, जो आ, उसकी देखरेख करता है सारी, उससे अगर हम दूर करते हैं उसे या फिर भारत की सीमा से परे ले जाते हैं तो क्या कहलाया जाएगा? ये कहलाया जाएगा साथी व्यपहरण। व्यपहरण का अर्थ होता है किसी पागल व्यक्ति को या फिर किसी के अंडर में वो रह रहा हो, वहां से उसे दूर करते हैं या फिर भारत की सीमा से हम परे ले जाते, तो वो हमारा क्या कहलाएगा? व्यपहरण कहलाएगा साथियों। क्या कहलाएगा? व्यपहरण कहलाएगा। अब देखते हैं अपहरण क्या। देखिए अपहरण का तात्पर्य क्या होता है? किसी व्यक्ति को बल का प्रयोग करके या किसी धोखेबाज तरीके से उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए मजबूर करना या प्रेरित करना। देखिए दोनों में बहुत अंतर है। यहां देखिए व्यपहरण में जो बात हो रही है वो बात हो रही है कि यदि किसी पागल व्यक्ति की और उससे उसकी जो गार्डियनशिप है यानी जिसकी संरक्षता में वो रह रहा है उससे दूर करके भारत की सीमा से परे ले जाना, यानी भारत की सीमा से परे ले जाना, यानी जैसे कि नेपाल में ले गए हम, ठीक है, यानी पाकिस्तान में ले गए, तो ये क्या हुआ? व्यपहरण हुआ, ठीक है। और कोई पागल व्यक्ति हो उसकी जो संरक्षता जो करता हो, उसकी देखरेख जो करता हो, उससे दूर ले जाना, ठीक है।
ये हो गया हमारे व्यपहरण। और अपहरण क्या कहता है? अपहरण कहता है किसी व्यक्ति को बल का प्रयोग करके, यानी किसी व्यक्ति को बल का प्रयोग करके धोखेबाज तरीके से किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना, या ले जाने के लिए मजबूर करना या प्रेरित करना। तो ये क्या हो गया? ये हो गया हमारा अपहरण हो गया। अपहरण आपने मूवियों में बहुत देखे होंगे कि बैन आती है, बैन आती है और वहाँ वो जो, जो दरवाज़ा होता है वो दरवाज़ा खोल के रखते हैं और एक बंदा उतरता है पिस्टल लेके, पिस्टल लेके उसके जो काला टोपा सा होता है वो उसके पहना देता है कैप सा ऊपर सिर पे, और पिस्टल रख के उसे बैन में डाल के अंदर ले जाते हैं। मूवियों में आपने बहुत देखा होगा वो क्या है, अपहरण होता है। क्या होता है? अपहरण। यानी अपहरण मूवी भी देखी होगी आपने, अपहरण जो मूवी आई है अजय देवगन की, अजय देवगन की अपहरण जो मूवी है उसे देखना आप, बहुत ही अच्छी मूवी है अपहरण। तो वो मूवी भी आई है, उसमें ही क्या दिखाया गया है, अपहरण की बात दिखाई गई है ज़्यादातर, उसमें अपहरण ही होता है। तो अपहरण की बात उससे आपको मिल जाएगी साथियों। चलिए अब देखते हैं इनमें धाराएं क्या हैं और क्या है ये सजा का प्रावधान है, यानी व्यपहरण की क्या धारा है और अपहरण की क्या धारा है। आप डेफिनेशन तो समझ ही गए होंगे कि व्यपहरण की डेफिनेशन क्या है और अपहरण की डेफिनेशन क्या है साथियों। चलिए अब देखते हैं आगे इसमें धारा क्या कहती है और क्या है इसमें सजा का प्रावधान साथियों। चलिए देखते हैं। देखिए देखिए बने रहिएगा, थोड़ा परिचय करते हैं इसके बारे में। देखिए थोड़ा थोड़ा परिचय अगर किया जाए इसके बारे में। देखिए साथियों, हम अक्सर फिल्मों या धारावाहिकों में देखते हैं कि एक अपराधी किसी भी व्यक्ति को उसके परिवार से या प्रिय से फिरौती लेने के लिए ज़बरदस्ती दूसरी जगह ले जाते हैं। मैंने अभी आपसे क्या कहा, अपहरण एक मूवी आई है, अपहरण अजय देवगन की बहुत पुरानी मूवी है, आप उसे देखिएगा, उसमें बिल्कुल जो परिचय दे रखा है बिल्कुल यही परिचय आपको मूवी में समझ में आ जाएगा। हम आमतौर पर इसे व्यपहरण कहते हैं, लेकिन हम अपहरण शब्द के बारे में कम जानते हैं। देखिए व्यपहरण मैंने आपको बताया था व्यपहरण क्या है। अपहरण व्यपहरण के समान है, समान है, लेकिन अपराध का गठन करने के लिए इसे ले जाने के बाद कुछ उद्देश्यों को पूरा करने की आवश्यकता होती है, यानी कुछ जो उद्देश्य होते हैं उन्हें पूरा करने की आवश्यकता होती है, जबकि अपहरण में केवल ले जाने की क्रिया करनी ही अपराध होती है। यानी व्यपहरण में क्या है कि उसे ले गए, उसकी संरक्षता से दूर ले गए, यानी ये इसका है आ, कोई रखवाला है और इससे इसको दूर ले गए, यहाँ पे दूर ले आए तो वो व्यपहरण की श्रेणी में आ जाएगा। और अपहरण में क्या होता है कि फिरौती की मांग पूरी करनी होती है, यानी आवश्यकता होती है, कोई उद्देश्य होता है उसे पूरा करने के लिए वो अपहरण किया जाता है। ठीक है साथियों, आप समझे, कोई उद्देश्य को पूरा करने के लिए अपहरण किया जाता है, उसमें आवश्यकता होती है। क्या होती है? किस किसी उद्देश्य को पूरा करने की आवश्यकता होती है, जबकि व्यपहरण में ये चीज़ नहीं होती है। चलिए आगे देखते हैं क्या कह रहा है ये। देखिए आगे क्या कह रहा है ये। आगे कहता है साथियों, आगे कहता है व्यपहरण और अपहरण के बीच अंतर का अवलोकन। देखिए अब करते हैं अवलोकन, यानी अवलोकन क्या है व्यपहरण और अंतर में, यानी किस किस धाराओं में आता है ये, यानी किस सेक्शन के बीच अपहरण आएगा और किस सेक्शन के बीच व्यपहरण आएगा। साथियों देखते हैं अंतर क्या क्या है इसमें। चलिए बने रहिए साथ और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा साथी, और लाइक कीजिएगा। जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे अभी तक नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। चलिए देखते हैं अंतर के आधार। देखिए ये इधर अंतर के आधार है व्यपहरण और अपहरण। देखिए देखते हैं व्यपहरण पहले। व्यपहरण क्या कहता है, धारा किस सेक्शन के अंतर्गत आता है, यानी व्यपहरण किस सेक्शन के अंतर्गत आएगा, किस धारा के अंतर्गत आता है आपका व्यपहरण। देखिए साथियों धारा तीन सौ उनसठ व्यपहरण के अपराध को परिभाषित करती है, यानी कौन सी है धारा तीन सौ उनसठ, आईपीसी की बात हो रही है ये साथियों। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ उनसठ व्यपहरण के अपराध को परिभाषित करती है। क्या करती है, तीन सौ उनसठ के अंतर्गत आता है आपका व्यपहरण। क्या आता है, व्यपहरण आता है तीन सौ उनसठ के अंतर्गत। अपहरण की ये क्या है, धारा तीन सौ बासठ अपहरण के अपराध को परिभाषित करती है, यानी अपहरण क्या है तीन सौ बासठ में है और व्यपहरण है तीन सौ उनसठ में। देखिए साथियों मैंने आपसे अभी वहां पे क्या कहा था, व्यपहरण की धारा आपकी अलग है, अपहरण की आपकी अलग है। व्यपहरण की आपकी हो गई तीन सौ उनसठ और अपहरण की हो गई तीन सौ बासठ। दोनों में कार्य अलग अलग हो रहा है, उसमें उद्देश्य के लिए होता है, इसमें उद्देश्य की आवश्यकता नहीं होती है साथियों। देखिए आगे देखते हैं और देखिए अर्थ समझते हैं। अर्थ क्या है, देखिए अर्थ क्या कह रहा है ये, अर्थ कह रहा है साथियों व्यपहरण का अर्थ है किसी अवयस्क, किसी अवयस्क, देखिए किसी अवयस्क विकृत दिमाग के व्यक्ति को उसकी कानूनी संरक्षता गार्डियनशिप से दूर करना या किसी व्यक्ति को भारत की सीमा से परे ले जाना, ये उद्देश्य होता है व्यपहरण का। क्या उद्देश्य होता है, ये व्यपहरण का उद्देश्य होता है। अब देखते हैं साथी अपहरण क्या कह रहा है। देखिए अपहरण का तात्पर्य किसी, अपहरण का, देखिए एक मिनट, देखिए अपहरण का तात्पर्य किसी व्यक्ति को बल का प्रयोग करके या किसी धोखेबाज तरीके से उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए मजबूर करना, यानी किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए मजबूर करना, या देखिए या प्रेरित करना, या फिर प्रेरित करना उसे कि, अ, कोई कहता है कि देखिए आजकल आपने बहुत देखा होगा कि आपसे कोई, अगर आप वहाँ कोई रिश्ते रास्ते में जा रहे, मान लीजिए ये एक व्यक्ति है बी नाम का व्यक्ति इससे कहता है कि तुम्हारे आ, कोई चाचा है, कोई ताऊ है, वो बहुत इमरजेंसी में तुम्हें बुला रहे हैं और वहाँ पे चलो। तो ये क्या करता है, उसे प्रेरित करता है कहने, मतलब ये कहता है, उससे प्रेरित करता है कि वहाँ पे चलो, और फिर वहाँ ले जाके धोखेबाजी से इसका क्या किया जाता है, अपहरण कर लिया जाता है। किसका? ए का। ए का अपहरण कर लिया जाता है बी के द्वारा। तो ये क्या हुआ, प्रेरित करना, प्रेरित करके अपहरण किया जाता है इसका। ठीक है साथियों, चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है ये। देखिए आगे आपका आगे आ जाता है ये। देखिए ये क्या कहता है, अपराध की प्रकृति। देखिए अपराध की क्या प्रकृति है, देखिए यह लगातार चलने वाला अपराध नहीं है, यह उस समय ही पूरा हो जाता है जब कोई व्यक्ति कानूनी वैध संरक्षता से अलग हो जाता है। देखिए इसका क्या है, जो व्यपहरण होता है यह लगातार नहीं चलता है। यानी मान लीजिए ए व्यक्ति है, ये बिल्कुल पागल है, क्या है ये बिल्कुल पागल है, ये अब यहाँ पे रहता है, ये इसमें रहता है, ये इसके गार्डियनशिप है, संरक्षता है इसके, ओ ओ मान लीजिए ओ संरक्षता है। अब बी क्या करता है, ये बी बी इससे यहाँ से अलग कर देता है, यानी बी जो है इसे यहाँ से, ये यहाँ से इसे अलग कर देता है। तो बस ये लगातार चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। यानी ये क्या कह रहा है, यह लगातार चलने वाला अपराध नहीं है, उस समय ही पूरा हो जाता है जब कोई व्यक्ति अपनी वैध संरक्षता से अलग हो जाता है। यानी इसकी ये वैध संरक्षता सी थी ए की, अब ए को इसने बी ने अलग कर दिया, बस काम हो गया इसका, व्यपहरण का काम हो गया, यानी इसको सिर्फ अलग कर दिया, अलग करने से ही इसका काम हो गया इसका साथियों। अब ये क्या कहता है, देखिए यह एक सतत कंटिन्यू अपराध है, यह जब तक जारी रहता है जब तक कि व्यक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं ले जाया जाता। यानी देखिए समझिए, देखिए क्या कह रहा है, देखिए देखिए समझिए क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है कि ये कंटिन्यू चलता रहता है। यानी कंटिन्यू कैसे चलेगा, देखिए मान लीजिए अब यहाँ पे इसको ए को लेके, ए को ले गए आगे, आ, यहाँ पे लेके आ गए आगरा में। देखिए अब आगरा में लेके आ गए, अब आगरा में लेके आए, अब इन्हें लग रहा है कि यहाँ पे पता ना चल जाए, अब यहाँ पे पता ना चल जाए, फिर ये आगे लेके चले गए इसे टूंडला में। कहाँ लेके चले गए इसे, टूंडला में लेके चले गए। अब ये कहते हैं कि यहाँ पे इसे पता ना चल जाए, एक कॉल यहाँ से करेंगे फिरौती के लिए, फिर एक कॉल इसे यहाँ से करेंगे फिरौती के लिए, फिर यानी जगह जगह ये चेंज करते रहेंगे, ये जगह जगह चेंज करते रहेंगे। यानी इनकी जब तक ये पूरी नहीं हो जाती कि एक स्थान से दूसरे स्थान, दूसरे स्थान से तीसरे स्थान, तीसरे स्थान से चौथे स्थान तक। यानी आपने मूवियों में अच्छी तरह देखा होगा जगह चेंज करते रहते हैं। किस वजह से कि अलग यहाँ से अलग फ़ोन करते हैं, यहाँ से अलग फ़ोन करते हैं, यहाँ से अलग फ़ोन करते हैं, यानी कॉल ट्रेस ना कर ले कोई, ठीक है।
और जब तक उनकी जो उद्देश्य है, यानी उद्देश्य के लिए तो होता है, उद्देश्य की आवश्यकता होती है, जब तक उनका जो उद्देश्य है वो पूरा ना हो जाए वो ऐसे ही भटकते रहते हैं, ऐसे ही भटकते रहते हैं उसको लेके जो किडनैप किया है इसने। ठीक है साथियों, इसका उद्देश्य, इसका मतलब ये हो गया, क्या हो गया, एक स्थान से दूसरे स्थान। अभी मैंने क्या कहा था, यहाँ आ गए, आगरा आ गए, फिर टूंडला चले गए, फिर फिरोजाबाद चले गए, फिर आगे से को जो पड़ता है आगे जो भी हो, इटावा वेटावा कानपुर वानपुर जहाँ भी हो, फिर वो मतलब, ये मतलब ये कहने का है कि एक स्थान से दूसरे स्थान ये चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, ये कंटिन्यू चलने वाली प्रक्रिया है जब तक कि उद्देश्य पूरा ना हो जाए इनका। चलिए अब देखते हैं आगे, देखिए आगे देखते हैं आगे क्या है, प्रकार। देखिए प्रकार क्या है, धारा तीन सौ उनसठ दो प्रकार के व्यपहरण को परिभाषित करती है, कौन से कौन से देखेंगे, और धारा तीन सौ बासठ केवल एक प्रकार के अपहरण को परिभाषित करती है। देखिए देखते हैं क्या है, चलिए चलिए देखिए साथी, देखिए दो कौन से कौन से हैं और एक को देखिए ये कह रहा है, ये कह रहा है, देखिए साथियों, हाँ एक मिनट, देखिए ये कह रहा है कि दो प्रकार के व्यपहरण को परिभाषित करती है, तीन सौ उनसठ के अंतर्गत आते हैं दो। देखिए दो कौन से कौन से हैं, देखिए साथियों देखेंगे, साथ में बनी रहेगी और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा साथियों। देखिए व्यपहरण, भारत में व्यपहरण धारा 360, देखिए भारत में व्यपहरण धारा 360, वैध संरक्षता से व्यपहरण धारा दो सौ तीन सौ इकसठ। देखिए धारा इसकी बढ़ती जाती है, कोई ये मत समझिएगा कि आप तीन सौ उनसठ ही हो गई, ठीक है, सिचुएशन के हिसाब से धारा लगती जाती है इस पर। भारत से व्यपहरण धारा 360 वैध, देखिए दूसरा है वैध संरक्षता से व्यपहरण तीन सौ इकसठ, यानी वैध कोई संरक्षता के अंदर अगर रह रहा है तो तीन सौ इकसठ लगेगी, और अगर भारत से व्यपहरण हो रहा है तो तीन सौ साठ लगेगी। देखिए परिभाषित करती है, ये अपहरण की बात हो रही है, परिभाषित करती है। देखिए चलिए देखिए आगे देखते हैं क्या कह रहा है ये, आगे देखते हैं पक्षों का उल्लेख। देखिए इसमें आवश्यक अर्थात 18 वर्ष की आयु तक की लड़कियां, 16 वर्ष की आयु तक के लड़के या विकृत अनसाउंड दिमाग के व्यक्ति और एक वैध संरक्षिता शामिल है। यानी ये कह रहा है कि 18 वर्ष की आयु तक की लड़कियां और 16 वर्ष की आयु तक के लड़के, अनसाउंड यानी पागल व्यक्ति और एक वैध संरक्षक शामिल है। अब ये क्या कहता है अपहरण वाला, यह किसी भी उम्र के व्यक्ति के संदर्भ में हो सकता है। यानी इसमें देखिए उम्र की कंडीशन लिखी हुई है, इसमें उम्र की कंडीशन है और क्या है कि व्यक्ति पागल होना चाहिए इसमें व्यपहरण में, और उम्र क्या है कि 18 वर्ष और 16 वर्ष लड़की की, 18 वर्ष लड़की की। देखिए और इसमें क्या है कि इसमें उम्र से कोई मिले लेना देना नहीं है। देखिए अपहरण क्या है, अपहरण हो सकता है एक महीने के बच्चे से लेकर साठ साल यानी अस्सी साल जितने का हो, सौ साल के बुढ़े तक। कब तक? एक महीने से बच्चे से लेकर सौ साल के बुढ़े तक। आपने हॉस्पिटलों में देखा होगा कि बच्चा जो होता है उस टाइम बच्चा चोरी हो जाता है हॉस्पिटल से। बहुत कहानियाँ देखी होंगी आपने, मूवियों में भी देखा होगा, कहानियाँ भी आपने देखी होंगी, अखबार में भी आपने पढ़ा होगा कि बच्चा चोरी हो जाता है। ठीक है, यानी यह किसी भी उम्र के व्यक्ति के संदर्भ में हो सकता है, यानी किसी भी व्यक्ति के उम्र के संदर्भ में ये हो सकता है, कोई आयु सीमा निश्चित नहीं है इसके साथ ही। अब ये क्या कह रहा है, अपहरण में बल व्यवस्था या छलपूर्ण साधन शामिल होने चाहिए, यानी बल भी होना चाहिए, उसे विवश भी किया जाना होना चाहिए, और छलपूर्ण यानी साधन होना चाहिए, उसमें छल भी होना चाहिए, बल भी होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। अगर छल से ना आए तो बल से उसे अपहरण करेंगे। ठीक है साथियों, है ना। अब आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है ये। देखिए आगे कह रहा है, वैध संरक्षता से व्यपहरण के मामले में अपराध करने को तय करने के लिए एक रिलेटिव रिलेवेंट है, लेकिन भारत से व्यपहरण के मामले में यह दिखाया जाना चाहिए कि यह उस व्यक्ति या उस व्यक्ति की ओर से, देखिए यह उस व्यक्ति या उस व्यक्ति की ओर से, यानी यह दिखाया जाना चाहिए कि यह उस व्यक्ति या उस व्यक्ति की ओर से किया जा रहा है। ठीक है, और इसमें क्या है, इसमें आपने अभी पढ़ा बल या फिर छलपूर्ण या साधन शामिल होने चाहिए इसमें। देखिए अब ये क्या कह रहा है, देखिए व्यक्ति की सहमति बल या मजबूरी या छल के साधनों से प्रेरित होती है, है ना साथियों। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है, देखिए देखिए आगे क्या कह रहा है ये, आगे आपका क्या कह रहा है, बहुत लंबा है ये। सहमति देने के लिए कानूनी रूप से अधिकृत व्यक्ति की सहमति के बिना किया गया था। देखिए व्यक्ति की बिना सहमति के किया जाता है, भाई पागल तो होता है, वो क्या सहमति देगा अपहरण करने की, अपहरण करने की, व्यपहरण करने की सहमति तो अपहरण करने में भी नहीं होती है। ठीक है, सहमति अपहरण करने में भी नहीं होती है और सहमति व्यपहरण करने में भी नहीं होती है, यानी सहमति इसमें दोनों में से किसी में नहीं होती है साथियों। देखिए छोटा बड़ा करना पड़ता है ये। इरादा, देखिए इरादा, व्यपहरण करने वाले का इरादा सराहनीय होता है, यानी व्यपहरण करने का इरादा सराहनीय होता है, यानी पक्का होता है। और अपराध करने का इरादा जरूरी है, यानी अपराध करने का इरादा इसमें जरूरी है। इसमें इरादा जरूरी होता है कि किस उद्देश्य से अपहरण किया जा रहा है, अपहरण करने के उद्देश्य होना चाहिए, किस उद्देश्य से किया जा रहा है, यानी कोई रंजिश है या फिर कोई पैसे की फिरौती के लिए किया जा रहा है, ये इसमें उद्देश्य इसमें जरूरी होना चाहिए और इसमें उद्देश्य की कोई बात नहीं आ रही है। देखिए साथी आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है।
आगे कहता है ये, देखिए आगे क्या कहता है, अपराध का प्रकार, यह एक मूल अपराध है, इसका मतलब है कि केवल ले जाने का कार्य अपहरण का गठन करता है, यह मूल अपराध नहीं है। यानी अपहरण यह मूल अपराध नहीं है, यह एक अपराध का गठन करता है जब यह अन्य अपराध करने के इरादे से किया गया हो। ठीक है साथियों, यह एक अन्य अपराध करने के इरादे से किया। अन्य कौन सा, यानी पैसा। एक अपराध तो वो उन्होंने कर लिया कि अपहरण कर लिया, दूसरा अपराध क्या है कि दूसरा अपराध यह है कि या तो किसी से रंजिश हो, अन्य कोई अपराध हो, या फिर पैसा। अब वो पैसा कहाँ से देगा बेचारा बताओ, उसके पास हो ना हो तो उससे पैसा करने के लिए भी अपराध हो गया ये, तो ये एक एक वो अपराध हो गया इनका। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कहता है ये। देखिए अपहरण में साथियों, केवल अपहरण तक, अपहरण तब तक दंडनीय नहीं है जब तक कि धारा 364 से 369 में प्रदान किए गए अन्य अपराध करने, अन्य अपराध करने के इरादे से ऐसा नहीं किया जाता है। अब व्यपहरण का कहता है, व्यपहरण देखिए, धारा 363 व्यपहरण के लिए सजा का प्रावधान करती है जो कि कारावास है, जिसे 7 साल तक बढ़ाया जा सकता है और जुर्माना लगाया जा सकता है। यानी व्यपहरण करता है तो उसे 7 वर्ष का कारावास, 7 वर्ष का कारावास और जुर्माने से भी दंडनीय किया जाएगा और इसे बढ़ाया भी जा सकता है, बढ़ाया भी जा सकता है ऐसे। चलिए साथी और देखते हैं आगे, देखिए देखिए आगे देखते हैं ये क्या कह रहा है। देखिए व्यपहरण ए 16 वर्ष की एक लड़की बी को उसके वैध संरक्षता की सहमति के बिना उसकी संरक्षता से ले जाता है, ए ने व्यपहरण किया है। यानी 16 वर्ष की कोई लड़की है और बी को उसके वैध संरक्षता की सहमति के बिना, यानी जो कोई संरक्षता है उसका, बी उसे ले जाता है बिना उसकी सहमति के, बिना उसके बताए 16 साल की लड़की को, तो ये व्यपहरण उसने, व्यपहरण का अपराध कर दिया उसने। क्या कर दिया उसने? व्यपहरण का अपराध किया है उसने। अपहरण में क्या है, ए बी को विवाह के लिए विवश करने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए बलपूर्वक प्रेरित करता है, बलपूर्वक प्रेरित करता है, ए ने अपहरण किया। यानी आपने देखा होगा बहुत सी घटनाएं होती हैं लड़के लड़की की, जो कि या तो लड़की राजी से शादी कर रही या फिर उसे बी जो है अपहरण करके ले जाता है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है, तो उसने अपहरण का व्यपहरण जिसे अंग्रेजी में kidnapping कहा जाता है। व्यपहरण क्या कहा जाता है? अंग्रेजी में kidnapping बोला जाएगा इसे, एक मिनट, अंग्रेजी में इसे kidnapping बोला जाएगा। वह दो शब्दों से बना है, दो शब्दों से बना है। व्यपहरण यानी यानी kidnapping जो है दो शब्दों से बना है। कौन से कौन से बना है? किड, जिसका अर्थ है बच्चा, किड यानी बच्चा, आपने सुना होगा kid, kid kids toy, kids boy, kids सूट, किड्स कपड़े, किड्स खिलौने, आपने सुना होगा। किड यानी बच्चा, किड यानी बच्चा और नेपिंग जिसका अर्थ है चोरी करना। नेपिंग यानी नेपिंग का अर्थ क्या होता है साथी? चोरी करना होता है। नेपिंग का अर्थ होता है चोरी करना। इस प्रकार इस शाब्दिक अर्थ है एक बच्चे की चोरी करना। क्या हुआ? kidnapping का यानी एक बच्चे की चोरी करना। भारतीय दंड संहिता की धारा यानी हमारी जो आईपीसी है, धारा तीन सौ उनसठ व्यपहरण को दो श्रेणियों में वर्गीकृत करती है। यानी ये दो श्रेणियों में वर्गीकृत करती है। पहली है आपकी भारत से व्यपहरण और दूसरी है आपकी वैध संरक्षता से व्यपहरण। ठीक है साथियों, वैध संरक्षता से व्यपहरण। देखिए अब आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है ये। भारत में व्यपहरण का अपराध केवल बच्चों की चोरी तक ही सीमित नहीं है। इसमें 16 साल से कम उम्र के पुरुषों या 18 साल से कम उम्र की महिलाओं के मामलों में किसी इंसान को उसकी सहमति के बिना या कानूनी संरक्षकों की सहमति के बिना ले जाने के कार्य शामिल करने की व्यापक गुंजाइश की गई है। यानी इसमें सहमति के बिना की बात की गई है, कोई सहमति ना हो, कोई अगर 16 साल की लड़की को या 18 साल के लड़के को अगर बिना सहमति के कोई अगर अनसाउंड है या पागल व्यक्ति है उसे ले जाता है तो ये क्या हुआ, व्यपहरण का अर्थ हो गया धारा तीन सौ उनसठ के अंतर्गत, आईपीसी की धारा तीन सौ उनसठ के अंदर ये व्यपहरण का अर्थ हो गया। साथियों आज की क्लास कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और व्यपहरण और अपहरण आपको बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे क्या इन दोनों में अंतर है और किन किन सेक्शनों में ये विभाजित किए गए हैं। साथियों इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आगे इसी तरह की वीडियो लेकर फिर मैं आपके सामने हा, हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद साथियों।